नमस्कार, मैं हूँ अतुल सिंघल। स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम Namo Impact में। साथियों, कोरोना काल में सभी स्कूल, कॉलेज बच्चों की ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं और साथ में ऑनलाइन एग्ज़ाम लेने के लिए भी सरकार ने दिशा निर्देश जारी किए हैं। बच्चों से फीस भी मांगी जा रही है। तमाम सवाल हैं, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में कि क्या है ऑनलाइन क्लासेस और कैसे इनको इस वक्त लागू किया जा रहा है।
वैश्विक महामारी कोरोना संकट का असर चारों तरफ पड़ा है। शिक्षा पर कोरोना का असर ज्यादा ना पड़े, इसलिए सरकार ने सभी स्तरों पर वर्चुअल क्लास अर्थात इंटरनेट के माध्यम से पढ़ाई की व्यवस्था के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। लेकिन ऑनलाइन पढ़ाई के लिए देश में ना तो पूरे संसाधन हैं और ना ही एक्सपर्ट टीचर्स। शहरों की बात छोड़ दें तो ग्रामीण इलाकों में ऑनलाइन पढ़ाई के बारे में पर्याप्त जागरूकता भी नहीं है। इंटरनेट की अच्छी कनेक्टिविटी के साथ साथ ज्यादातर बच्चों के पास स्मार्टफोन भी नहीं है। यही नहीं, मोबाइल के छोटे से स्क्रीन पर कुछ भी समझ पाना बच्चों के लिए संभव नहीं है। इन वर्चुअल कक्षाओं में ना तो दो तरफा बातचीत की सुविधा है और ना ही अध्यापक छात्र पर व्यक्तिगत ध्यान दे पा रहे हैं। छात्रों पर नियंत्रण नहीं होने के कारण वो एकाग्रचित भी नहीं हो पाते। माँ बाप की चिंता इंटरनेट पर फैली अश्लीलता की भी है। बच्चों पर नियंत्रण के लिए अभिभावक उनके साथ मौजूद रहना भी चाहते हैं तो अध्यापकों को ये बात मंजूर नहीं। बच्चों को मोबाइल से दूर रखकर जिस अश्लीलता से बचाने का प्रयास हो रहा है, ऑनलाइन कक्षाएं उन्हें उसी तरफ धकेल रही हैं।
ये हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर कपिल कुमार जी, जो शिक्षाविद हैं और बड़ा उनका एक्सपीरियंस रहा है। सर, सबसे पहले मेरा आपसे सवाल ये है कि छोटे-छोटे स्कूल, पहली क्लास के बच्चे, दसवीं क्लास के बच्चे और कॉलेज के बच्चे, सबकी ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं। आप इसको कितना मानते हैं कि ये सही है, फिजिबल है, प्रैक्टिकल है?
देखिए, मेरा तो सुझाव इस क्षेत्र में ये है कि दूरस्थ शिक्षा के अंदर कुछ सिद्धांत होते हैं और उन सिद्धांतों को बिना जाने समझे और बिना परखे अगर हम सीधा कह दें कि भाई ऑनलाइन क्लास हो रही है और वो हो जाना चाहिए, तो ये एक सोच की कमी है।
जी।
ऑनलाइन क्लास को लेना भी कोई एक आसान काम नहीं है।
जी।
ऑनलाइन क्लास को लेना, उसके लिए जो टीचर है वो पूरा प्रशिक्षित होना चाहिए कि ऑनलाइन क्लास को लेते हुए वो कैसे विद्यार्थियों को हैंडल करेगा, कि या सिर्फ खाली लेक्चर दे के चला जाएगा तब तो कोई बात नहीं बनती, कैसे विद्यार्थी प्रश्न करेंगे।
जी।
तो जो एक वर्चुअल ऑनलाइन क्लासरूम बनाना चाहिए, ये नहीं कि एक व्यक्ति पे खाली ऑनलाइन चीज़ जा रही है और वो आपको टीचर को सुन रहा है और वो कुछ टाइप कर दे सवाल, बल्कि एक वर्चुअल क्लासरूम के उसका जो है पूरा प्रोजेक्शन जो होना चाहिए, एक तो वो चीज़ नहीं हो रही है इसके अंदर।
जी।
दूसरा मेरा ये कहना है कि पहली क्लास के, दूसरी क्लास के, पांचवी छठी क्लास के बच्चों को ऑनलाइन डालना, शिक्षा के लिए ये ठीक नहीं है।
सर, सबसे बड़ा जो सवाल निकल के आ रहा है वो ये है, माफ़ कीजिए आपकी बात मैंने काट दी, कि जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनके हाथ में इंटरनेट आ गया, उनके पास एक्सेस आ गया मोबाइल में, गूगल पे आपको पता है किस तरह का मटेरियल पड़ा है, और बच्चों को मॉनिटर करना बड़ा मुश्किल हो रहा है।
नहीं, मैं इसीलिए मैंने बात कही कि ये चीज़ ठीक नहीं है। इसके लिए हमको दूसरी प्रकार की नीति अपनानी चाहिए। मान लीजिए कोई बच्चा पहली कक्षा के अंदर है, आप उसका इम्तिहान मत लीजिए, ठीक है, आप उसको दूसरी कक्षा में प्रमोट कर दीजिए, और जब तक वो दूसरी कक्षा कर रहा है उसके बीच में आप साथ-साथ थोड़ा एडिशनल कुछ अतिरिक्त होमवर्क दे करके, कुछ अतिरिक्त क्लासेस, एक्स्ट्रा क्लासेस दे करके उसका इम्तिहान जो है आप उसके हिसाब से दोबारा करा लीजिए।
जी।
ये एक तरीका है।
जी।
हम जैसे IGNOU में ये करते हैं कि मान लीजिए एक विद्यार्थी बीए में एडमिशन ले लेता है और उसने बीए फर्स्ट ईयर का एग्जाम नहीं दिया, तो हम उसको दूसरे वर्ष में एडमिशन ले से रोकते नहीं हैं, वो दूसरे वर्ष में चला जाता है, दूसरे वर्ष से तीसरे वर्ष में चला जाता है। सवाल ये है कि अपने उस पीरियड के अंदर, उस अवधि के अंदर वो अपने पिछले जो कोर्सेज है उनका भी एग्जाम दे करके पूरा कर ले, पास कर ले।
उनको भी पास कर ले। जी।
तो इसके इसमें इस प्रकार की सुविधा दी जानी चाहिए थी कि एक छूट विद्यार्थी को दी जाए कि भाई ठीक है, हम तुम्हें कोरोना आ गया है, ये दिक्कत है, हम तुम्हें अगली क्लास में भेज रहे हैं, लेकिन जो पहली तुम्हारी क्लास की शिक्षा है उसको भी हम साथ-साथ उस दौर के अंदर कराएंगे।
हम्म, हम्म।
तो उसकी वजह से ये जो खतरों की बात आप कर रहे हैं कि छोटे बच्चों के हाथ में इंटरनेट जाने से, गूगल जाने से, जाने से ये समस्या उत्पन्न नहीं होती, लेकिन उसको विचार नहीं किया गया। दिक्कत ये होती है कि ब्यूरोक्रेसी से एक लाइन आ गई, यहाँ ये करना है, तो सब लोग उसको बिना सोचे समझे, बिना वो किए हुए उसको डालना, लागू करना शुरू कर जाते हैं और समझते हैं।
लागू करने में जुट जाते हैं।
देखिए, एक मेरा और मानना यह है कि विदेशी मॉडल को भारत की परिस्थितियों के अंदर जब आप डालते हैं तो वर्तमान समय का जो मॉडर्न मैनेजमेंट है वो भी ये कहता है, एक शब्द आता है उसमें एनवायरमेंटल स्कैनिंग, कि जो आसपास का वातावरण है उसके ऊपर जिस मॉडल को आप ऊपर से डालने जा रहे हैं, कम से कम वो एक सर्वेक्षण जरूर कर लीजिए कि वो वातावरण उस मॉडल के अनुकूल है या नहीं,
जी। जिसे हिंदी में देश काल वातावरण हम लोग कह सकते हैं कि उस स्थिति, उस वक्त की स्थिति क्या है, उस समाज की, उस जगह की।
उस वक्त की स्थिति क्या है, उसको देखते उसको देखते हुए, और अगर उस मॉडल के अंदर हमें अपने हिसाब से परिवर्तन करने हैं तो हमको, देखिए, किसी भी मॉडल को हमें ज्यों का तू नकल करके नहीं डालना चाहिए, हमें उसे एडेप्ट करना चाहिए।
जी।
और एडेप्टेशन का मतलब यह है कि ठीक है वो मॉडल हम ले रहे हैं, लेकिन उस मॉडल में जो हमारी परिस्थितियां हैं उनके अनुकूल हम क्या-क्या परिवर्तन कर सकते हैं, उन परिवर्तनों के साथ लेकर के हम उस मॉडल को लागू करें,
हाँ, कोई घटा जोड़ करना है, उसको समावेश करना है तो कर सकते हैं।
समावेश करना है वो करके करें।
एक ये भी आरोप लग रहे हैं कि खाना पूर्ति है केवल जो प्राइवेट स्कूल हैं उनको, क्योंकि बच्चों से फीस लेनी है, ये दिखाना है कि बच्चों की क्लासेस ले ली, कितना सही आप इसको मानते हैं?
नहीं, मैं तो इसको पिचानवे प्रतिशत सही मानूंगा।
क्योंकि ये जो प्राइवेट स्कूल है और जो प्राइवेट एजुकेशन सिस्टम ये बना है, इन्होंने शिक्षा को व्यापार बना दिया है।
जी।
इनका काम है शिक्षा को व्यापार बना के पैसा अर्जित करना और अलग अलग तरीकों से पैसे अर्जित करना। कोई पता नहीं ये कल को ये जो ऑनलाइन क्लासेस कराई हैं, इनकी फ़ीस अलग से मांगना शुरू कर दे विद्यार्थियों से कि हमने तुम्हें ऑनलाइन कराई थी, इसकी फ़ीस अलग से दो तुम्हें। और कोई पता नहीं कहीं स्कूल मांग भी रहे हो इस तरीके की ऑनलाइन को लेकर के।
जी।
तो मेरा इसके अंदर प्राइवेट स्कूल्स के इसके ऊपर बड़े बड़े क्लेम किए जा रहे हैं कि साहब हमने स्काइप से करा दिया, हमने उससे करा दिया, वो करा दिया।
हम्म।
लेकिन क्या इस ऑनलाइन कराने का किसी ने यह भी प्रयास किया है समझने का कि विद्यार्थी ने आपके लेक्चर को कितना समझा?
बिल्कुल।
जो जो आपने पढ़ाया विद्यार्थी की समझ में कितना वो आया? क्या विद्यार्थी को जो जिज्ञासा उस लेक्चर के बाद में उत्पन्न हुई कुछ प्रश्न पूछने की, क्या विद्यार्थी वो प्रश्न पूछ पाया? क्या उन प्रश्नों के उत्तर दिए गए? क्या विद्यार्थी के मस्तिष्क को डेवलप किया गया या सिर्फ़ खाना पूर्ति करने को दिखा दिया गया कि हमने 20 लेक्चर दिए हैं, नहीं हमने कोर्स पूरा करा दिया?
और सर इसके लिए आपको नहीं लगता कि कोई टाइम फ्रेम भी होना चाहिए, कोई पॉलिसी होनी चाहिए प्रॉपर तरीके से कि इतने बजे से इतने बजे तक क्लासेस होंगी या इन एज लिमिट होगी?
देखिए, ऑनलाइन शिक्षा जो है वो कोई आसान चीज़ नहीं है।
या जी।
और मैं बताऊं आपको, ऑनलाइन शिक्षा जो है वो जो हमारी रेगुलर क्लासरूम की शिक्षा है उससे इसको प्रबंधन इसका करना वो ज़्यादा कठिन है बजाय उसके। इसके अंदर जो तरीके अपनाए जाने चाहिए कि दिन के अंदर आप दो से चार घंटे या एक घंटा पर सब्जेक्ट जैसे भी आप तय करें कि भाई ये एक घंटे का जो समय है या दो घंटे का समय है, ये ऑनलाइन के ऊपर इस पे टीचर ये बोलेंगे, आप इसमें सवाल पूछिए, वर्चुअल क्लासरूम बनाइए उसके अंदर, ना कि ये कि आपको बस साहब आपने दस पंद्रह बीस मिनट आधे घंटे में लेक्चर ख़त्म कर दिया और बटन बंद कर दिया ऑनलाइन का।
जी।
तो फिर जो ऑनलाइन एक इंटरेक्टिव है चीज़, ऑनलाइन जो है ये नहीं है कि आप एक तरफ से बोलते रहे, two way communication है, दोनों तरफ से कम्युनिकेशन होना चाहिए विद्यार्थी और टीचर का, तब जाके उसको ऑनलाइन को सफलतापूर्वक हम मानेंगे।
two way communication है। जी।
लेकिन अगर वन वे कम्युनिकेशन है तो फिर वो ऑनलाइन नहीं है,
जी बिल्कुल।
वो तो वो फिर तो आप कहीं से भी यूट्यूब से कुछ उठा लीजिए किसी सब्जेक्ट के ऊपर कोई, इससे तो विद्यार्थियों को ये बता दो कि अच्छा भाई ये साइट देख लो, वो साइट देख लो, गूगल पे ये चले जाओ, वो कर लो, वो कर लो। ये तो अब गूगल बाबा थोड़ा हमें हर स...
और कोई ना कोई जी।
नहीं देखिए, हर सब्जेक्ट गूगल बाबा थोड़ा पढ़ाएगा, हर सब्जेक्ट ब्लॉग थोड़ा पढ़ाएंगे, हर सब्जेक्ट यूट्यूब थोड़ा पढ़ाएगी इसके अंदर। ये एडी हम जिसे दूरस्थ शिक्षा में हम कहते हैं, ये सप्लीमेंट्री टूल्स होते हैं कि हम जैसे अपना एक लेसन तैयार करते थे, एक कोर्स तैयार करते थे विद्यार्थियों को देने के लिए प्रिंट मटेरियल का, तो उसके साथ में हम चार वीडियो भी बनाते थे, आठ ऑडियो भी बनाते थे, जो कि एक सप्लीमेंट्री मटेरियल जाते थे लेकर के, और फिर काउंसलिंग सेंटर के ऊपर देते थे।
जी। जाते थे जी।
तो इसमें जो सोच की ज़रूरत है आ, मेरा तो ये मानना है कि देखिए कोरोना के और स्थिति को लेकर के और अब हमें कोरोना के साथ जीना है। जैसे डेंगू के साथ हम लोग जी रहे हैं और कैंसर के साथ जी रहे हैं हमें कोरोना के साथ भी जीना है जीना है।
भी जीना है, बिल्कुल।
और इसको देखते हुए मेरा ये सुझाव है कि तुरंत मानव संसाधन मंत्रालय को एक हाई लेवल की कमेटी बनानी चाहिए, लेकिन कमेटी ऐसे लोगों की बनानी चाहिए जो ऑनलाइन दूरस्थ शिक्षा और कन्वेंशनल शिक्षा इन तीनों मॉडल से परिचित हो।
जी। जी। ना कि ब्यूरोक्रेट जैसे आपने भी बीच में एक शब्द हाँ।
नहीं, ब्यूरोक्रेट के अलावा भी ये खाली आईटी का आदमी नहीं सॉल्व कर सकता और खाली और खाली टीचर भी नहीं कर सकता, कन्वेंशन कर सकता।
और खाली ब्यूरोक्रेट नहीं कर सकता है और खाली टीचर भी नहीं कर सकता है।
कहा कॉम्प्रिहेंसिव चीज होनी चाहिए जिन लोगों को ज्ञान हो जो उस लेवल तक जा सके।
कंप्रहेंसिव एक चीज़ होनी चाहिए।
अक्सर हमारे यहाँ क्या होता है नीति बनाने के अंदर कि जिस व्यक्ति ने कभी स्कूल कॉलेज में पढ़ाया भी ना हो
जी।
उस व्यक्ति को कॉलेज का सिलेबस बनाने को दे दिया जाता है। जिन इतिहासकारों ने, मैं अपने विषय के जानता हूं, इतिहासकार हूं, कि जिन इतिहासकारों ने कभी स्कूल के अंदर पढ़ाया नहीं उनसे स्कूल की आप टेक्स्ट बुक लिखवाते हैं, तो वो उस मनोवैज्ञानिक स्तर पे बच्चे को जो है किस तरीके से उसको पढ़ाया जाना है, किस तरीके से उसको करना है, वो उस मानसिक स्तर पर ही नहीं आ सकते।
जी।
वो तो अपनी लाइन देना शुरू कर देते हैं कि हमारी लाइन ये है, इस लाइन को बच्चों को पढ़ाइए।
बिल्कुल ठीक है।
तो ये इसमें बहुत सोचने की जरूरत है इन चीजों के अंदर। और इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि सरकार को तुरंत इसमें एक कमेटी बना करके आगे आना चाहिए, क्योंकि इसके कोरोना के दूरगामी प्रभाव हैं और शिक्षा के ऊपर देश की इसका एक बड़ा दूरगामी प्रभाव पड़ने वाला है, पड़ रहा है और, और पड़ेगा।
पढ़ने वाला है।
और उसको यदि सही दिशा नहीं दी गई, सही समस्याओं को नहीं समझा गया कि जो विद्यार्थी है उसकी क्या समस्या है, तो उसके हिसाब से, और मेरा तो ये मानना है कि जब आप ऑनलाइन छोटे बच्चों के लिए करते हैं तो आप ये सुनिश्चित करिए कि उनका अभिभावक जो है वो भी बच्चे के साथ बैठेगा।
वो तो भी एक स्कूल में रोहिणी का मामला सर सामने आया कि बच्चे को इसलिए स्कूल से निकाल दिया कि ये पहली क्लास का बच्चा था कि उसकी माँ उसके साथ बैठी थी।
बहुत अच्छी बात है, प्राइवेट स्कूल होगा कोई, हाँ, तो माँ साथ बैठी थी तो इसलिए एक साल के बच्चे को तो ये बताइए, तो, तो बताइए फिर जो मैं कह रहा हूं मैं सही कह रहा हूं ना?
हाँ, प्राइवेट स्कूल था। एक हाँ डिसिप्लिन, हाँ एक पहली क्लास के बच्चे को डिसिप्लिन भंग कर दिया, माँ साथ में बैठी है। जी जी।
क्योंकि बहुत सी चीज़ें छोटे बच्चे ऐसे हैं जो स्कूलों के अंदर पढ़ाई जाती हैं और अगर वो नहीं समझते तो घर पे आकर के भी अभिभावक उनको जो है गाइड करते हैं, पढ़ाते हैं, वो करते हैं। और ये अभिभावक साथ रहेगा बच्चे के तो अभिभावक को ये भी मालूम है कि भाई टीचर क्या बोल रहा है। ये नहीं कि टीचर उल्टा सीधा जो भी मर्जी बोल करके चला जाए और ख़त्म कर दे लेसन को और बच्चे को समझ में ना आए।
और बच्चे को समझ में ना आए। बिल्कुल।
तो इसलिए वो भी एक गाइडेंस की ज़रूरत है उसके अंदर। और फिर कुछ ऐसी बातें हैं कि जैसे बच्चे के सवाल है मान लीजिए, या कॉलेज लेवल का हो चाहे स्कूल लेवल का हो, प्राइमरी हो, तो ऐसी व्यवस्था भी ऑनलाइन में होनी चाहिए कि मैं उन सवालों को अपने आप तक भेज सकूँ और उन सवालों के मुझे जवाब मिले वापस।
कोई सा भी हो जी। जैसे आपने बताया कि दोनों तरफ से कम्युनिकेशन होना चाहिए जी।
कम्युनिकेशन ऑनलाइन वर्बल भी होना चाहिए, कम्युनिकेशन ऑनलाइन थ्रू ईमेल भी होना चाहिए, या उसी साइट के ऊपर जो होता है जैसे कॉन्टैक्ट अस आ जाता है या ऑनलाइन चैट भी आ जाती है आजकल, उस पर भी आप कर सकते हैं उसके ऊपर लेकर के।
उस पर विकल्प विकल्प उस पर हो।
और एक बहुत बड़ा चैलेंज इसमें ऑनलाइन में ये भी होता है कि जब आप ऑनलाइन चीज़ को कर रहे हैं तो अब एक साथ आप हज़ारों स्टूडेंट्स को एड्रेस कर रहे हैं, तो उन क्वेरीज को, उन चीज़ों को आप कैसे पूर्ण करेंगे, इसके लिए एक बहुत चिंतन की ज़रूरत है। इसके लिए खाली देखिए यूरोपियन कंट्रीज़ के मॉडल आप इसलिए नहीं उठा सकते कि विद्यार्थियों की संख्या वहाँ बहुत कम है। मैं एक विदेशी यूनिवर्सिटी में मुझे बुलाया गया था 2007 के अंदर टूरिज़्म के प्रोग्राम्स को इवेल्युएट करने के लिए, और उसमें ये ऑनलाइन व्यवस्था थी उस यूनिवर्सिटी के अंदर। लेकिन वो लोग फिर क्या करते थे कि टेलीफोन के ऊपर उनका जो टीचर है वो ऑनलाइन वो 16 घंटे मौजूद होता था।
हम्म।
टीचर की शिफ्ट बदल देते थे। तो जैसे आप क्लास ले रहे हैं, मान लीजिए स्कूल में जा कर के छः घंटे आप स्कूल जा रहे हैं, तो वैसे छः घंटे वो टीचर जो है टेलीफोन के ऊपर होता था कि किसी भी विद्यार्थी का फ़ोन आए वो उसका जवाब दे सके, उसको कोई उसकी कोई उसके प्रश्न का उत्तर दे सके, उसको समझा सके।
उसको अटेंड करें, जवाब दे
और ऑनलाइन टीचिंग में एक चीज़ और ध्यान रखिए कि ये केवल प्रश्नोत्तर सब्जेक्ट के नहीं है, ये काउंसलिंग भी है उस सब्जेक्ट की कि विद्यार्थी क्या समस्या विद्यार्थी के सामने आ रही है ऑनलाइन पढ़ते हुए, उन समस्याओं को भी समझ करके विद्यार्थी को उत्तर देना ज़रूरी है कि तुमको ऐसे करना चाहिए। खाली इस पे बात नहीं बन जाती कि आपने एक पोर्टल बना दिया, उस पोर्टल के ऊपर आपने मटेरियल डाल दिया, कहाँ यहाँ से पोर्टल उठा लो, उस पर खाली बात नहीं होती।
बिल्कुल ठीक बात है। बहुत बहुत धन्यवाद। बिल्कुल आपने हमसे बात करने के लिए प्रोफेसर कपिल कुमार जी, जो IGNOU में प्रोफेसर रहे हैं, बड़ी महत्वपूर्ण बात उन्होंने कही कि सरकार को तुरंत कमेटी बनानी चाहिए जिसके अंदर शिक्षाविद भी हों, आईटी के ऑफिसर्स भी हों, ब्यूरोक्रेट्स भी हों, और ये जो Online Education है इसके लिए गहन नीति बनानी पड़ेगी, दिशा निर्देश तय करने पड़ेंगे, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस देना या ऑनलाइन एग्ज़ाम लेना जो क्लासरूम में हम लोग करते हैं उससे ज़्यादा कठिन है और उससे ज़्यादा जिम्मेदारी स्कूलों की बन जाती है। और अभी जो ये मामला चल रहा है कि किसी भी प्रकार से किसी भी स्कूल ने क्लासेस ले ली, ये एक तरीके से शिक्षा का व्यवसायीकरण है। हम उम्मीद करेंगे कि केंद्र सरकार तक प्रोफेसर साहब की बात पहुंचेगी और वो इन बातों को संज्ञान में लाएगी। कार्यक्रम Namo Impact में आज इतना ही। अगले कार्यक्रम में आपसे फिर करेंगे मुलाकात। तब तक के लिए दीजिएगा इजाज़त। नमस्कार।